नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। स्प्लिट captaincy का मतलब होता है अलग फॉर्मेट का अलग कप्तान, चाहे वो दो भी हो सकता है या फिर तीन भी हो सकता है। हालांकि तीन मुमकिन है पर होता नहीं है। आमतौर पर दो ही कप्तान होते हैं जो लिमिटेड ओवर संभालते हैं और कोई टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को आप उदाहरण के तौर पर ले सकते हैं। दोनों ही देशों में टेस्ट क्रिकेट के लिए अलग कप्तान है और लिमिटेड ओवर सीरीज के लिए अलग कप्तान है। अब यही फॉर्मूला भारत में भी अपनाने के लिए जोर दिया जा रहा है। कई दिग्गजों का मानना है कि Virat Kohli कम से कम टी ट्वेंटी क्रिकेट की कप्तानी छोड़ दे और Rohit Sharma को कप्तान बना दिया जाए। चूंकि Rohit Sharma IPL के महान और सबसे सफल कप्तान हैं। पांच बार उन्होंने Mumbai Indians को चैंपियन बनाया है, जो आम बात है नहीं। कुछ दिग्गजों ने इस बात का सपोर्ट भी किया है और कुछ दिग्गजों का मानना है कि Kohli ने खराब ही क्या किया है जिसकी वजह से उनकी कप्तानी छीन ली जाए। अब इस पर पाकिस्तान के तेज गेंदबाज Shoaib Akhtar ने अपनी राय दी है। उन्होंने कहा, मेरा इस मामले में सीधा सा मानना है, जहां तक मैं समझता हूं Virat Kohli टीम को आगे ले जाना चाहते हैं, मगर ये सब इस बात पर निर्भर करता है कि वो कितनी थकान महसूस करते हैं। Virat Kohli साल 2010 से लगातार खेल रहे हैं, 70 शतक समेत रनों का पहाड़ खड़ा कर चुके हैं। अगर वो थकान महसूस कर रहे हैं तो उन्हें कम से कम एक प्रारूप, खासकर टी ट्वेंटी में Rohit Sharma को कप्तानी सौंपने पर विचार करना चाहिए। मैंने IPL में भी उनके चेहरे पर बोरियत देखी थी। हो सकता है कि बायोसेकुलर बबल की वजह से भी रही हो, लेकिन वो तनाव में लग रहे थे। सब इस बात पर निर्भर करता है कि Virat Kohli कैसा महसूस कर रहे हैं। Rohit कप्तानी के लिए पूरी तरह तैयार है। आपको बता दें, इस समय भारतीय टेस्ट टीम के उपकप्तान Ajinkya Rahane हैं और Kohli पहला टेस्ट मैच खेलने के बाद इंडिया वापस आ जाएंगे। ऐसे में बचे हुए तीन मैचों की कप्तानी करने वाले हैं रहाणे। Shoaib Akhtar का मानना है कि Virat Kohli की गैर मौजूदगी में Rohit Sharma को टेस्ट टीम की कप्तानी दे दी जाए। इसको लेकर उन्होंने कहा है कि Rohit भारत के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में से एक रहे हैं। बतौर कप्तान खुद को साबित करने के लिए ऑस्ट्रेलिया सीरीज उनके पास सुनहरा मौका है। उन्हें दोनों हाथों से ये मौका भुनाना चाहिए। Rohit Sharma के पास टीम की अगुवाई करने की एबिलिटी भी है। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।